पिछले दो एपिसोड्स में हमने बात की कि कैंसर ख़तरनाक तरीके से बढ़ रहा है। ये हर तीसरे घर में ऑलरेडी पहुँच चुका है, ज़्यादातर सब क्लिनिकल स्टेज में है या अनडायग्नोस्ड है। हमने ये भी जाना कि जो इसके इलाज हैं वो कारगर नहीं हैं और प्रिवेंशन ही एकमात्र रास्ता है। तो आज हम इसी की बात करने वाले हैं कि कैंसर प्रिवेंशन कैसे करें। अगर मुझे कैंसर को एक शब्द में डिफ़ाइन करना है तो वो मैं कहूँगा वो शब्द है विकास। कैंसर विकास है तो हम जैसे जैसे विकास करेंगे, जैसे जैसे हमारे सिटीज़ स्मार्ट बनेंगे, कैंसर और और बढ़ेगा। सारी दुनिया में ये ट्रेंड है। आ, अमेरिका जहाँ पहले तीन परसेंट लोगों को कैंसर डिटेक्ट होता था, अब पचास परसेंट लोगों को कैंसर डिटेक्ट हो रहा है। तो शहर में रहना एक तरह से कैंसर की कड़ाही में रहने जैसा है और ऐसी स्थिति में कैंसर से बचने के लिए हमें ख़ासे जतन करने की ज़रूरत है। आलस से काम नहीं चलेगा। अब मैं सीधे सीधे मुद्दे की बात पे आता हूँ। हमको पांच तरीके से मोर्चा साधने की ज़रूरत है। पहला, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स या रेडिएशन को लेके, दूसरा पेस्टिसाइड्स को लेके, तीसरा ऑक्सीजन की कमी को लेके, चौथा कार्बोहाइड्रेट्स को लेके और पांचवा इम्यूनिटी को लेके। मेरी राय में जो कैंसर का आजकल सबसे बड़ा कारण है वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स। हमारे शहरों में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स या रेडिएशन बहुत बढ़ गए हैं। Cellphone, mobile towers, TV, refrigerator, electrical wiring, ये सब मिलके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स क्रिएट करते हैं। आ, एक तरह से आप ये मानिए कि हम एक माइक्रोवेव ओवन की तरह अंदर रह रहे हैं और ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड हैं इनमें हमारे डीएनए को डिस्टॉर्ट करने की क्षमता है, जिसकी वजह से कैंसर ट्रिगर हो जाता है। तो अगर हम इनसे बचना चाहते हैं तो एक तो ये है कि हमें अप्लायंसेस का यूज़ कम करना होगा, लेकिन इससे भी आप बच नहीं सकते हैं क्योंकि अगर आपके पास मोबाइल टावर लगा हुआ है, पड़ोसी ने वाईफाई लगाया हुआ, तो उसका सिग्नल आपके यहाँ तक आएगा। इससे बचने का एकमात्र कारगर तरीका यह है कि हमें घर के अंदर की दीवारों को गोबर और मिट्टी से लीप देना चाहिए। इसमें होता यह है कि गोबर और मिट्टी में बहुत सारा डीएनए होता है, तो आ, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स को या रेडिएशन को जो वो डैमेज करना है वो इस डीएनए का डैमेज कर देता है, यानी कि ये डीएनए सेक्रीफाइस हो जाता है और हमारा डीएनए बच जाता है। तो मेरी एडवाइस नंबर वन ये है कि अपने घर की अंदर की दीवारों को, चाहे वो सीमेंट की हो, चाहे जिस चीज़ की हो, चाहे उस पर कोई भी पेंट आपने लगाया हो, बेहतर ये होगा कि हम उसके ऊपर गोबर और मिट्टी का लेप कर दें। और अगर गोबर देसी गाय का हो और मिट्टी तालाब की है तो बहुत बढ़िया काम करेगा। और दूसरी मशक्क़त जो हमें करनी है वो करनी है पेस्टिसाइड से। तो जो पेस्टिसाइड का सबसे बड़ा एक्सपोज़र हो रहा है हमारे ऊपर, वो हो रहा है मॉस्किटो रिपेलेंट्स को लेके।
आ, ये ऑल आउट, गुड नाइट, ये जो है ये रात भर इनकी वेपर्स हमारे अंदर जाती है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर आपके यहाँ मच्छर हैं तो मच्छरदानी की शरण में जाएं और इन मॉस्किटो रिपेलेंट्स का इस्तेमाल तुरंत बंद कर दें। पेस्टिसाइड का जो दूसरा अटैक हो रहा है वो हो रहा है फलों और सब्जियों से। तो हमें हरी सब्जियां और फल का इस्तेमाल कम कर देना चाहिए जब तक कि उनका सोर्स अच्छा ना हो या हम खुद ना उगा रहे हों, और उनकी जगह हमें चाहिए कि हम घर पे बने हुए स्प्राउट्स यूज़ करें। हमको तीसरा मोर्चा संभालना है ऑक्सीजन की कमी को लेके। अगर आपको याद हो तो पहले एपिसोड में मैंने बात की थी एक फेनोमेनन की जो है बारबर्ग इफ़ेक्ट, और ये बारबर्ग इफ़ेक्ट ये कहता है कि कैंसर सेल्स को ऑक्सीजन नहीं चाहिए। तो जब कभी भी वातावरण में ऑक्सीजन की कमी होती है तो हमारी कैंसर सेल्स प्रोलिफरेट होने लगती हैं, मतलब जो हमारी नॉर्मल सेल्स हैं उनके ऊपर कैंसर सेल्स को बढ़त मिल जाती है। तो हमें ऑक्सीजन की कमी के एनवायरनमेंट से बचना चाहिए, और इससे बचने का एक तरीका तो ये है कि हमें ऑक्सीजन का प्रोडक्शन बढ़ाना चाहिए कि जहाँ तहाँ हो संभव हो हरियाली करनी चाहिए, लेकिन उससे भी बड़ा तरीका मैं ये कहूँगा कि हमको एसी के उपयोग से बचना चाहिए। तो मेरी दूसरी सलाह ये है कि हम एसी का उपयोग बंद कर दें, चाहे वो घर में हो, चाहे वो दफ्तर में हो, चाहे वो कार में हो। बल्कि मैं तो ये यहाँ तक सजेस्ट करूँगा कि ट्रेन में भी हम स्लीपर क्लास से ही जाएं। और बारबर्ग इफ़ेक्ट की बात करते समय हमने ये भी बात की थी कि कैंसर सेल्स को बहुत सारा ग्लूकोज चाहिए, तो हमें अपने खाने में कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज़ की मात्रा को कम करना चाहिए। और कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज़ आता है गेहूं, चावल, आलू, सेब, आम, अंगूर, केला, इन जैसी चीज़ों से। तो हमें कार्बोहाइड्रेट युक्त चीज़ें अपने खाने में कम करनी चाहिए, और हम चाहें तो इसकी जगह फ़ैट बढ़ा सकते हैं। और खाने में फ़ैट बढ़ाने का जो तरीका है वो है ऑयल सीड्स को बढ़ाना। ऑयल सीड्स मतलब मूंगफली, तिल, नारियल वगैरह। ऑयल डायरेक्टली भी आप ले सकते हैं, आ, लेकिन ऑयल गरम किया हुआ नहीं होना चाहिए, मतलब कढ़ाई में डाला हुआ, जैसे कि समोसे, कचौड़ी, पकौड़े, जलेबी वगैरह बना हुआ नहीं। आ, तेल कढ़ाई में जाके डीप फ्राई फ्राई होने में या ज़्यादा गर्म होने में ख़ुद कार्सिनोजेनिक हो जाता है, तो हमें इस तरीके के तेल से बचना चाहिए। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि घर से कढ़ाई को बाहर ही कर देना चाहिए। और जो हमें पांचवा काम करना है वो अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करना है, और इम्यूनिटी बढ़ती है माइक्रोबायोटा बढ़ाने से। तो हमें अपना माइक्रोबायोटा संभालना चाहिए, और माइक्रोबायोटा संभालने के लिए तीन तरीके हैं। पहला यह है कि हम बहुत ज़्यादा सफाई करते हैं अगर, तो उसको कम कर दें, अति स्वच्छता से बचें। और दूसरी चीज़ यह है कि पैकेज खाने को एकदम ख़त्म कर दें, पैकेज खाना बंद कर दें। और तीसरी चीज़ यह है कि कभी-कभी उपवास करें। उपवास करने से भी इम्यूनिटी बढ़ती है। अब हम ये जो तीनों एपिसोड हैं इनको समराइज़ कर लेते हैं।
आ, तो मेरी समरी ये है कि सबसे पहले तो ये कि कैंसर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो इसके लिए हमें बेसुध होने की ज़रूरत नहीं, हमको अलर्ट होने की ज़रूरत है और इस पे काम करने की ज़रूरत है। और क्योंकि कैंसर के इलाज कारगर नहीं है, इसलिए प्रिवेंशन ही एकमात्र रास्ता है। और प्रिवेंशन के लिए जो मेरा सुझाव नंबर वन है वो ये है कि घर की अंदर की दीवारों को गोबर से और मिट्टी से, और बेहतर हो कि देसी गाय के गोबर और तालाब की मिट्टी से लीप दें। ये सबसे बड़ा तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि mosquito repellent, all out, Good Knight वगैरह का इस्तेमाल बंद कर दें। तीसरी एडवाइस ये है कि एसी का उपयोग बंद कर दें। और चौथी एडवाइस ये है कि पैकेज फूड का उपयोग कम कर दें, अति स्वच्छता से बचें और संभव हो तो घर में बने हुए स्प्राउट्स खाएं।